वेलकम दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में सीखने वाले हैं कि जो हम घरों में ceiling fan, table fan, cooler fan और waterpump जैसी सिंगल फ़ेज़ मोटरों का यूज़ करते हैं, जिसमें केपेसीटर लगते हैं, वो मोटरों में कौन सी मोटर में कौन सा capacitor use किया जाता है। तो दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, मेरे पास में अलग अलग capacitor है। ये capacitor में दोस्तों, ये सबसे पहला जो है ढाई mfd का capacitor है। उसके बाद में दोस्तों ये दूसरे नंबर का capacitor है, वो तीन पंद्रह का capacitor है। और दोस्तों ये तीसरा वाला चार mfd और ये ब्लैक कलर का capacitor है वो दोस्तों दस mfd का है। और दोस्तों ये जो वाइट वाला capacitor है वो भी दस mfd और दोस्तों ये बड़ा वाला capacitor है वो पचास mfd का capacitor है। और दोस्तों उसके बाद में जो आपको चौरस में छोटा वाला दिख रहा है वो भी one point five mfd का capacitor है। तो दोस्तों ये सब capacitor कौन कौन सी मोटर में यूज़ होते हैं वो मैं आप, आज आपको बताने वाला हूँ। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले दोस्तों, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि दोस्तों मेरे हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो दोस्तों सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हम ceiling fan से। तो दोस्तों ceiling fan में टू mfd से लेके two point five mfd तक का capacitor use किया जाता है। और दोस्तों इसमें ज़्यादातर रेगुलर में two point five mfd का capacitor ज़्यादा यूज़ किया जाता है। इसके बाद में दोस्तों दूसरे नंबर पर है हाई स्पीड ceiling fan, जो सिक्स बाई सिक्स कॉइल की आती है। तो दोस्तों ये फ़ैन में ज़्यादातर तीन पंद्रह का capacitor use किया जाता है। और दोस्तों ये फ़ैन आती है, ये हाई स्पीड में होती है। और दोस्तों ये फ़ैन कॉपर और एल्यूमिनियम दो टाइप के winding में वाइंड की जाती है। तो दोस्तों इसमें ज़्यादातर जो कॉपर winding है उसमें two point five mfd और एल्यूमिनियम winding में थ्री पॉइंट पंद्रह mfd का capacitor use किया जाता है। तीसरे नंबर पर आता है दोस्तों हाई स्पीड एपी फ़ैन। तो दोस्तों ये एपी फ़ैन की मोटर में भी 2.5 से तीन पंद्रह तक का capacitor use किया जाता है। और दोस्तों ये फ़ैन में भी एल्यूमिनियम और कॉपर दो टाइप के winding आते हैं। तो दोस्तों इसमें हम कॉपर winding में 2.5 के mfd का capacitor लग यूज़ कर सकते हैं। और दोस्तों जो एल्यूमिनियम winding है वो एल्यूमिनियम winding में थ्री पंद्रह का capacitor use कर सकते हैं। इसके बाद में दोस्तों आता है पेडेस्टल फ़ैन। तो दोस्तों ये पेडेस्टल फ़ैन में भी 1.5 से लेके 3.5 तक के capacitor को यूज़ किया जाता है। और दोस्तों इसमें ज़्यादातर जो चौरस में जो ब्लैक वाला capacitor मैंने आपको दिखाया था वो टाइप के capacitor use किए जाते हैं। तो इसके बाद में दोस्तों हम बात करते हैं फराटा फ़ैन की। तो दोस्तों ये फराटा फ़ैन में ज़्यादातर चार mfd का capacitor use किया जाता है। छठे नंबर पर आता है दोस्तों मदानी मोटर। तो दोस्तों ये मदानी में 2.5 से 3.15 तक का capacitor use किया जाता है।
इसके बाद में दोस्तों सातवें नंबर पर कूलर फ़ैन। तो दोस्तों कूलर फ़ैन में जो पोर्टेबल साइज़ का कूलर फ़ैन आता है उसकी मोटर दोस्तों छोटी साइज़ में होती है। तो दोस्तों ये मोटर में ज़्यादातर तीन पंद्रह का capacitor यूज़ किया गया होता है। और दोस्तों जो बड़ा वाला कूलर फ़ैन आता है जिसमें मोटर बड़ी आती है, वो मोटर में दोस्तों चार से पाँच mfd का capacitor use किया जाता है। इसके बाद में दोस्तों हम बात करते हैं waterpump की। तो दोस्तों waterpump में दस mfd का capacitor use किया जाता है। और दोस्तों जो वन hp का waterpump आता है वो वन hp के waterpump में पंद्रह mfd का capacitor use किया जाता है। तो इस तरह से दोस्तों हम जो घरों में सिंगल फेज motor use करते हैं जिसमें capacitor आता है, उसमें दोस्तों इस तरह के capacitor use होते हैं। तो दोस्तों I hope कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। और दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना। और दोस्तों अगर आप मेरे चैनल में नए आए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना।